आज की वीडियो में बात करेंगे aabhasi fal के बारे में कि ये क्या होता है और इसे अंग्रेजी में false Fruit कहते हैं। तो आइए जानते हैं। पुष्प के अंडाशय से विकसित होने वाले फल को सत्य फल कहते हैं। तो जो फूल है, फूल में अंडाशय होता है और वहीं पर निषेचन होने के बाद नया जो है फल बनता है। लेकिन सेब जो है वो कूट फल है और कूट शब्द को एक दूसरा नाम दिया गया है आभासी, तो इसी को aabhasi fal भी कहेंगे या kut fal भी कहेंगे। तो सेब जो है वो aabhasi fal है क्योंकि इसके निर्माण के समय पुष्पासन फल भित्ति के चारों ओर वृद्धि करके खाने योग्य मांसल भाग बनाता है। असत्य फल में पुष्प का कुछ अतिरिक्त भाग भी इसके निर्माण में भाग लेता है। तो थोड़ा इसको चित्र से समझ लेते हैं। ये फूल का मादा भाग है और ये नर भाग है, यानी ये वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय है और ये पुंकेसर है। तो परिभाषा के हिसाब से पुष्प के अंडाशय से विकसित, तो ये अंडाशय वाला हिस्सा है, यहीं पर बीजांड होता है और इसी में जब निषेचन होता है तभी ये जो है बदल जाता है फल में। तो अंडाशय से विकसित होने वाले फल को सत्य फल कहते हैं। तो जनरली ये प्रक्रिया होती है कि यहाँ पर निषेचन होने के बाद ये फल में बदल जाता है और इस प्रकार बना जो फल होता है उसको सत्य फल कहते हैं। लेकिन जो सेब है वो सत्य फल नहीं है, वो asatya fal है। अब सेब ऐसा क्यों है? क्योंकि जब सेब बनता है तो इसके निर्माण के समय में पुष्पासन, पुष्पासन किसको कहेंगे? ये नीचे वाले हिस्से को कहते हैं। ये पुष्प का हिस्सा है, तो पुष्प जहाँ पर आसित है उसी को पुष्पासन कहते हैं। उसमें क्या होता है, पुष्पासन फल भित्ति के चारों ओर, ये जो अंडाशय है इसका जो आवरण है यही बनाता है फल का आवरण, यानी फल भित्ति। तो ये पुष्पासन क्या करेगा, ये इसको घेरेगा, ये वाला हिस्सा ऊपर जा करके इसको घेरेगा। तो फल, फल भित्ति के पुष्पासन फल भित्ति के चारों ओर वृद्धि करके खाने योग्य भाग, यानी खाने योग्य भाग कौन सा था, यही था मांसल भाग। तो इसके साथ जुड़ करके एक और एक्स्ट्रा उसको खाने योग्य भाग जो है बना रहा है। असत्य फल में पुष्प का कुछ अतिरिक्त भाग भी इसके निर्माण में भाग लेता है। तो अब देखिए कि इसमें पुष्पासन तो अपना योगदान कर ही रहा है, लेकिन इसके साथ में इसके जो अन्य दल हैं या ये कहें कि कुछ इसका पुंकेसर का भाग, ये सारी चीज़ें भी इसमें कुछ और भी शामिल हो सकती है इसको बनाने में। कुल मिला के यहाँ से फल नहीं बन रहा है, इसका निर्माण यहाँ से हो रहा है, ये भी जिम्मेदार है, तो इसी को asatya fal कह रहे हैं। सत्य फल कहते हैं जब ये सिर्फ बीज के अंडाशय से बनता।